तिल और गुड़ के सॉफ्ट और क्रंची लड्डू तैयार हैं। सर्दियों में ये काफ़ी हेल्थ के लिए बेनिफिशियल रहते हैं और स्वाद में भी काफ़ी पसंद किए जाते हैं। तो आइए सीखते हैं इन्हें हम कैसे बनाते हैं।
Cook your food में आपका स्वागत है। तो चलिए सीखते हैं एक और मज़ेदार रेसिपी और शुरू करने से पहले हमारे चैनल को SUBSCRIBE करिए।
तिल और गुड़ के लड्डू को बनाने के लिए जितना तिल हम लेंगे उसका अप्रॉक्सीमेटली थ्री फोर्थ हम गुड़ लेंगे। जैसे कि मैंने एक बावल यहाँ पर तिल लिया है तो उसी बावल से थ्री फोर्थ मैंने गुड़ लिया है। गुड़ को मैंने छोटे टुकड़ों में तोड़ लिया है, इसे आप ग्रेटर से ग्रेट भी कर सकते हैं। तिल आप वाइट भी ले सकते हैं या फिर ब्लैक भी यूज़ कर सकते हैं। अगर ग्राम्स में देखें तो 200 ग्राम मेरा तिल है और करीब 220 ग्राम मैंने गुड़ लिया है। चलिए अब हम तिल और गुड़ के लड्डू बनाना शुरू करते हैं। अगर आपके पास गुड़ का बड़ा टुकड़ा है तो आप इसे चाकू से इस तरीके से पील कर सकते हैं छोटे टुकड़ों में, या आप इसे ग्रेटर से ग्रेट कर सकते हैं। मैंने चाकू यूज़ किया है और ऐसे इसे छोटे टुकड़ों में काट लिया है। गुड़ को छोटे पीसेस में काटने के बाद मैंने उसे हाथ से और छोटे पीसेस में रब करके तोड़ लिया है। हमने अब गैस ऑन कर लिया है और लो फ्लेम पे पैन को हीट करके उस पर हमने तिल डाल दिया है। तिल को अब हम लो फ्लेम पे ही धीरे-धीरे इसे हम रोस्ट करते रहेंगे। हम इसे ड्राई रोस्ट करेंगे। हमें ये ध्यान रखना है कि फ्लेम को हमें मीडियम या हाई नहीं करना है। ऐसा करने से तिल जल जाएगा। होगा क्या कि जो बॉटम की तरफ तिल होगा वो जल्दी रोस्ट होगा और ऊपर वाला तिल ढंग से रोस्ट नहीं हो पाएगा। दूसरा टिप ये है कि हमें कांस्टेंट तिल को लगातार स्पैटुला से चलाते रहना है। हम तिल को बहुत ज़्यादा नहीं रोस्ट करेंगे, अदरवाइज़ तिल का जो टेस्ट है वो चेंज हो जाएगा।
तिल हमारा ड्राई रोस्ट हो चुका है, हमने इसे लो फ्लेम पे ही रोस्ट किया है। अब मैं आपको क्लोज करके दिखाता हूँ। आप देखिए ये हल्का हल्का येलो होने लगा। आप देखिए यहाँ कुछ कुछ तिल आप येलो होने लगे हैं। तो हम इसे अब इसी स्टेज पर उतार लेंगे। आप तिल को चेक भी कर सकते हैं। अगर आपने तिल के एक दो दाने अगर टेस्ट किया तो ये बिल्कुल क्रंची हो चुके हैं, ठीक है। तो इससे ज़्यादा नहीं भूनेंगे, इससे ज़्यादा भूनेंगे तो क्या होगा कि तिल में कड़वाहट आ जाएगी, ठीक है। तो हमने इसे अब इसे यहाँ उतार लेना है और इस हम पैन से अलग कर लेंगे, क्योंकि क्या होता है पैन में भी हीट रहता है। तो अगर हमने पैन में इसे छोड़ दिया, हमने सपोज लो फ्लेम को बंद कर दिया और इसे पैन में छोड़ दिया, तो पैन के हीट से भी ये फर्दर कुक होता रहेगा। तो हो सकता है कि आपका तिल नीचे के जो बेस पे है पैन के वो जल जाए। तो इसे हम दूसरे बर्तन में निकाल लेते हैं और फिर इसी बर्तन में हम गुड़ को मेल्ट करेंगे।
हमने तिल को भून के निकाल लिया है। अब हम कढ़ाई को गर्म करके हम उसमें करीब एक चम्मच घी डाल देंगे।
घी वैसे तो ऑप्शनल है, बट इसको ऐड करने से आपके लड्डू में शाइन आता है और लड्डू बनाते वक्त वो आपके हाथ में चिपकते नहीं हैं।
अब घी हमारा मेल्ट हो गया है तो हम इसमें क्या करेंगे, गुड़ को डाल देंगे। गुड़ को देखिए मैंने बारीक छोटे छोटे पीसेस में तोड़ लिया था, मैंने बताया है कैसे तोड़ना है वीडियो के स्टार्टिंग में। तो अब हम इसे इसमें ऐड कर लेंगे। फ्लेम को हम बिल्कुल लो रखेंगे। और इसे हम धीरे-धीरे लो फ्लेम पे चलाते हुए मेल्ट करेंगे। अब देखिए गुड़ को मैंने छोटे पीसेस में तोड़ा था, तो ऑलमोस्ट मैंने इसको बस कढ़ाई में डाला है और विद इन वन मिनट ये धीरे-धीरे मेल्टिंग प्रोसेस शुरू हो गया इसका। अगर ये बड़े पीसेस होते तो इस पर काफ़ी टाइम लगता। तो फ़ायदा ये होता है छोटे करने का कि अगर आपके बड़े पीसेस है तो होगा क्या कि कुछ गुड़ तो पहले मेल्ट हो जाएगा और बाकी मेल्ट नहीं होगा। तो जो पहले मेल्ट हो चुका होगा उस कढ़ाई में वो ओवर कुक हो जाएगा। इसे हम चलाते रहेंगे।
गुड़ अब अच्छे से मेल्ट हो रहा है, हम चलाने का प्रोसेस कंटिन्यू रखेंगे। गुड़ अच्छे से मेल्ट हो चुका है। अब हम इसे दो या तीन मिनट और कुक करेंगे और आप देखिए इसके अंदर धीरे-धीरे बबल्स बनने शुरू हो गए हैं। बबल ये इंडिकेट करता है कि आपका गुड़ अब कुक होना शुरू हो चुका है। हम इसे लो फ्लेम पे अभी चलाते रहेंगे और साथ ही साथ हम बीच में दो या तीन बार इसका वाटर टेस्ट करेंगे।
अब आप देखिए, मैं आपको नज़दीक से दिखाता हूँ। यहाँ देखिए आप बुलबुले बनने लगे हैं। इसका मतलब गुड़ अब चिपचिपा हो गया है और अब हम वाटर टेस्ट करेंगे तो आपको दिखेगा कि ये उस फॉर्म में आ गया जैसा फॉर्म में चाहिए था। ठीक है, बिल्कुल कड़ा नहीं होना चाहिए। यहाँ पर इस बुलबुले का बनने का मतलब है कि अब ये गुड़ रोस्ट होने लग गया है। ठीक है, तो अब यहीं से आप समझ जाइए गुड़ आपका पक रहा है और आपको बीच बीच में दो या तीन बार वाटर में टेस्ट करना पड़ेगा क्योंकि इसके बाद ही गुड़ ज़्यादा रोस्ट होकर कड़ा हो जाता है। एक हमें बाउल में पानी लेना है और हम गुड़ के एक दो ड्रॉपलेट्स पानी में डालेंगे और फिर हमें इसे दो सेकंड छोड़ना है। थोड़ा हिलाएंगे। अगर गुड़ इसमें जाके मिल नहीं रहा है तो पहले निशानी ये है कि वो कुक हो चुका है ठीक से। और फिर हम इसे निकाल के कलेक्ट करके हम ऐसे प्रेस करके देखेंगे तो देखिए टूटना नहीं चाहिए। अगर टूटने लगा है मतलब ओवर कुक हो गया, ये ठीक से बेंड हो रहा है और ये पानी में जाके गल भी नहीं रहा है।
हमारा गुड़ अच्छे से कुक हो चुका है। अब हम इसमें रोस्ट किया हुआ तिल ऐड कर लेंगे।
कि हम तिल ऐड कर देंगे और इसे फटाफट मिलाना है। और हमने थोड़ा फ्लेवर को इन्हांस करने के लिए हमने सूखा नारियल ग्रेट कर लिया था, हम ये भी डाल देंगे इसमें। आप सूखा नारियल डाल सकते हैं, आप चाहे तो इसमें इलायची का पाउडर डाल सकते हैं। तो आप किसी भी तरीके से इसे और फ्लेवर इसमें एनहांस कर सकते हैं और बिना इसके भी आपका काम चल जाएगा। बिल्कुल ज़रूरी नहीं कि आप गुड़ और til ke laddu में नारियल और इलायची का पाउडर मिक्स करें, ठीक है। तो बट कुछ कुछ चेंजेस करके आप एनहांस कर सकते हैं। अब इसे मिक्स करने के बाद तुरंत हमें गर्मा गर्म ही इसे बांधना पड़ेगा, नहीं तो गुड़ ने अगर अपना शेप ले लिया तो फिर हम इसका लड्डू नहीं बना पाएंगे। तो अब ये कैसे बांधेंगे इसका मैं तरीका आपको दिखाता हूँ। हमने अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब हमें एक बाउल में पानी लेना है, ठंडा पानी लेकर रखेंगे, बड़े बाउल में पानी ले लेंगे। अभी हमें ये करना है कि हम दोनों हाथों में ऐसे पानी लगा लेंगे, ठीक है। और पानी लगा के अब हमें देखिए गर्म होगा थोड़े ध्यान से, तो हम ऐसे लड्डू उठाएंगे और ऐसे ऐसे करके, क्योंकि पानी हमने इसी लगाया था ताकि हाथ जले नहीं, और ऐसे ऐसे करके इसे हम एक शेप देंगे। तो आप देख सकते हैं कि लड्डू हमारा बिल्कुल शेप का बन गया है और इसे हम धीरे धीरे रख देंगे। अभी क्या है कि लड्डू अभी गुड़ थोड़ा गीला है, इसलिए ये थोड़ा अपना फॉर्म लूज करेगा, पर जैसे जैसे ठंडा होगा ये बिल्कुल एक शेप में आता जाएगा। तो हम बना बना के इसे रखते जाएंगे।
लड्डू को फर्म शेप देने के लिए आप हाथों के बीच में ऐसे दबा लें और स्फेयर शेप देने के लिए आप इसे हाथों के बीच ऐसे गोल गोल घुमा लें, तो लड्डू आपका फर्म और स्फेरिकल शेप में आ जाएगा। मैंने करीब 20 मीडियम साइज़ के लड्डू बनाए हैं। ये आप पे डिपेंड करता है, आप छोटे या इससे बड़े लड्डू बना सकते हैं। तो आप देख सकते हैं लड्डुओं में कितनी अच्छी शाइन आई है, ये बिल्कुल सॉफ्ट और क्रंची है।
तिल और गुड़ के लड्डू की इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और साथ ही साथ कमेंट में शेयर करें कि ये आपको कैसी लगी। हमारे इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल cook your food को SUBSCRIBE करें। Thank you.